कल आज और कल लाल गोयल के संग कारेक्रम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है यह कारेक्रम वीफोर न्यूज, ग्लोबल टीवी, वीफोर इस्ट्रीम, न्यूज गाउं से समवास सारोकार न्यूज, ओर्गन डोनेशन इंडिया फाउंडेशन एवं ग्यान द्वारा सीधा प्रसारित किया जा रहा है कारेक्रम कल, आज और कल लाल गोयल के संग में हमारा प्रयास रहता है कि हम उन विबूतियों को आपके सामने प्रस्तुत करें जिनोंने अपने जीवन में काफी उचाईयों को छुआ है और आज जो विशिश्टतिती हमारे साथ हैं वो बहुत ही उनकी जीवन उनका इतना उचाईयों तक गया है कि अगर मैं उनका वर्णन करूं तो मैं सोस्ताओं की आदा घंटा भी बहुत कम पड़ेगा मैं परचय कराना चाहूंगा और उनका बहुत-बहुत स्वागत करूंगा वो हैं पदम श्री महन सरूप भातिया जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है भातिया जी हमारे कारेकरम कल आज और कल लाल गोयल के साथ संग में पदम श्री महन सरूप भातिया जी बहुत ही जाने पहचाने पत्रकार रहे हैं अपने समय में आप महा सच्चिव हैं ज्यान दीप सिक्षा भारती सीनियर सेकंडरी स्कूल मत्वरा के आपने पत्रकारिता अपने बच्पन से ही विध्यारती जीवन से ही आपको काफी समची रही उननिस्सो पच्पन में बीस वर्ष की आयू में कालेज पत्रिका में आपने लेख प्रकाशित किया पत्रकार अपने पत्रकारिता किया आप संबादाता जिला संबादाता रहे समाचार भारती PTI भाषा आकाशवाणी दूरदर्शन दिल्ली लखनव गोरकपुर के आप मत्रा रेडियो स्टेशन से भी कई वर्षों तक जबसे वो शुरू हुआ था जुड़े रहे और भौती प्रमुक भूमी का आपने उस अख्वारों के भी को और मेगजीनों को भी आपने रिप्रेजेंट किया उनमें लेक लिखे उनमें समाचार भेजे उत्तर प्रदेश शासन द्वारा माता टीला रिहंद करभी आदी बांधों के निरक्षन के लिए आयोजित प्रेस टूर में आप मध्या रेलवे द्वार महराज छेत्र में आयोजित प्रेस टूर में पत्रकार प्रतनीदी के रूप में सब जगे आप समलित हुए विशिष्ट व्यक्तियों से जिनसे आपने इंटर्व्यू लिया साक्षात कार किया उनमें कुछ मुख्य नाम में दे सकता हूँ वो हैं विजय लक्षमी पंडित जी अरुना आसिफली जी बीपी सिंग आचार्य नरंदेव फिल्म अभीनेत्री वनमाला दिलीप कुमार जी राश्पती आर वेंकट रमन ज्यानी जैल सिंग जी जो भूतपूर राश्पती हैं विजय लक्षमी पंडित जी एवं श्री अटल भिहारी बाचपे जी हमारे भूतपूर प्रधान मंत्री आप 31 वर्षों तक मासिक पत्री का कार्णी कलाप के संपादक रहे आपने कनाड़ा अमेरिका मौरिश्यस नेपाल थाइलेंड तंजानिया आदी देशों की यात्रा की और वहां से समाचारों को प्रेशित करके प्रकाशित करवाया आप कि महामहीम राष्टपती द्वारा आप पदमश्री से सम्मानित किये गए उत्तर प्रदेश के राजपाल माननेय शी रामनायक तथा मुक्य मंत्री शी योगी आदित्यनाद द्वारा भी आपका हार्दिक अभिनंदन किया गया आपको विभिन संस्थान द्वारा बहुत स कुछ जो विश्यस्थ हैं उनके बारे में मैं उल्लेक करूँगा उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा एक लाग रुपे की राशी सहीत लोग भूशन सम्मान आपको दिया गया ब्रज कला केंद्र दिल्ली द्वारा ब्रज विभूती हिंदी साहिते सम्मेलन द्व परा सहित्य महा महोपाध्याय, ब्रज भाषा विभूशन, ब्रज रत्न, ब्रज भाषा सहित्य साधना सम्मान, भारती शिरोमनी, संपादक शिरोमनी, पत्रकार रत्न, हिंदी सहित्य सम्मान, समाज रत्न, शिक्षा रत्न, शिक्षा भूशन, आधी सम्मानों से आपको सम्म अधिक आपको सम्मान दिये गए नेशनल एंड इंटरनेशनल आपने उसको ख्याती राप्त कराई उसके बारे में लोगों को अवगत कराया और इसका पूरा श्रे एक मात आपी को जाता है जो उसके बारे में काफी उस वक्त चर्चा हुई प्रमुख पत्पत्रिकाओं में ब्रज के सांस्कृतिक कारेप्रम का देश के प्रमुख मंचों पर आपने प्रस्तुती करण किया काले जी क्रती रंग महल का अकाश्वानी का को प्रसारन मंचन एवं प्रकाशन आपने किया हास्य व्यंक्रती हस्ते चलिये का आपने प्रकाशन किया आपने पत्रकार संमेलन पत्रकारिता विशेक आदी समारों में आप राष्ट्रिय स्थर पे मुख्यत थी अथा अध्यक्ष के रूप में आप आए आपका पड़्चय इतना लंबा है मैं कहां तक और पड़ू लेकिन क्योंकि हम उनके मुझ से ही सुनना चाहेंगे तो पुन्हे एक बार आपका बहुत-बहुत स्वागत ह आपके बारे में आपके खुली किताब रहे हैं और आपकी ख्याती मत्रब बिंदरावन चेत्र में ही नहीं मैं तो सोचता हूँ पूरे भारत और भारत के अलावा कई देश विदेशों में रही है लेकिन कुछ अच्छूते पन्ने हैं जिने आज हम टटोलना चाहेंगे हम जानना चाहेंगे आप कहां पैदा हुए आपका बच्पन कहां बीता आपकी प्रारंबिक शिक्षा कहां हुई और कोछ उसके वहां के जो संस्प्रण है उसे आप बताएं पंद्मर्शिरी महान सरूब भाटिया जी बहुत बहुत धन्यवाद लाल गोगेल जी आप में तो बहुत कुछ अत्ष्योक्ति पूर्ण के दिया मेरा जन राधा कृष्ण की जन भूमी लीला भूमी ब्रेच के केंद्र मत्वरा में हुआ कल 9 जून 1935 को मैं 86 वर्ष 86 का होपर मैं आपको बहुत बहुत बधाई अपनी और अपने सब दश्कों की ओर से कल आज और कल लाल गोगेल के संके सब दश्कों की ओर से आपको बहुत बहुत बधाई देना चाहूंगा एक दिन बाद हम कर रहे हैं प्रोग्राम लेकिन बधाईया जनम दिन तो आपको पता है कि हमारे ब्रज में जनम दिन तो चलता ही रहता है हाँ हाँ बाटिया तो अब मैं आज 87 वर्स 87 एर का हूँ और एक रोचक बात जोड़ी हुई है इस ते मेरा जन्म हुआ नौ जून 1935 को और मेरी एक जन्म पत्री एक दैनिक समाचाच पत्र के मालिक थे उन्होंने अपनी चंड करता थी तो उन्होंने मेरी जन्पत्री भी बनबा दी उस जन्पत्री में मेरी आयू बहत्तर वर्स यानि 72 लिखी थी जब 72 पूरे होने को हुए तो मैंने लोगों से हलकी सी चर्चा कर दी कि मेरा अंतिम समय आ गया है और मैंने उसी साफ से अपनी तैयारी भी करी देहदा कर दिया ऐसे मेडिकल कॉलेज में रिजिस्ट्रेशन करा दिया कि मेरे निधन के बाद मेरी देहदान कर दी जाए लेकिन वहत्तर वर्ष के बाद भी वो करम आज तक चल रहा है इस बीच में मेरे एक बहुत ही परम शद्धे संथ प्रवर हैं स्वामी गुर्शनन अंजी मह महराज उनको किसी ने ये बात बता दी तो उन्हों एक दिन मुझसे कहा मौहन यह हम क्या सुन रहे हैं मैं नहीं समझा कि महराजी ने क्या सुना है मैंने हाट जोड़कर उनकी ओर जोगा दिये फिर उन्होंने कहा कि अच्छा कहो कितनी उम्र बढ़ा जें तो मैं समझा कि महराजी तक पहुंच गई मैंने फिर नट मस्तक कर दिया तो अब मुझे नहीं पता कि मेरी आयू कितनी बढ़ चुकी है जो महराजी ने बढ़ा दी हो उस आयू को मैं जी रहां मेरे बचपन के जो एक बाले काल में बच्चे को जाद है तो कुछ पता होता नहीं पिता जी से शीडिर रॉल जी भाग किया तो जब मैं लगबह पांच वर्ष का हुआ आज तो तीन वर्ष के बच्चे को एड्मिशन के लिए ल की में ले जाते हैं तक पांच वर्ष से कम का बच्चा नहीं जाता था वह मुझे इस्कूल में आज कल के एड्मिशन इस सरा में कहा जा थी पट्टी थी एक लकणी की जिस पर आ बड़ा चोटा यह सब लिखे जाते थे या गिंती लिखी जाती थी एक दो तीन बंटू थ्री नहीं और एक बुदक्का था बुदक्के का अर्थी एक चोटा सा कुलण जैसा जिसका उपर का मुँद छोटा नीचे बड़ा उसमें खड़िया डाली जाती थी और एक होता था कलम वो होती थी नेजे की यानि सरकंडे की कोई स्रेट नहीं बत्ती नहीं पैन नहीं पैंसिल नहीं कॉपी नहीं तो पिताजी मुझको हाथ पकड़कर पास के एक स्कूल में ले गए गली में प्रवेश करते ही एक जीना था उसम मकान मालिक का अपना आंगन था और उपर तीन कमरों में बच्चे बैठ कर पढ़ रही थे यह मुझे आज भी ध्यान है और उस क्लास में एक मासाब थे जो धोती कुर्टा और सिर पर टोपी लगाए हुए थे पिताजी ने का इस बच्चे को भरती करा ना है उन्हों नहीं टेड़ी नगाओं से मेरा हाथ पकड़ किया का चल बैठ और मुझे बठा दिया गया आज तो जो टीचर्स होते हैं यूके जी यूके जी बड़े प्रेम से बच्चे को कहते हैं आओ मैटे टौफी खिलाते हैं कुछ दिखाते हैं खेल खिलोने वहराल में बैठ गया उसके अगले दिन फिर पिताजी लेके चले तो मैंने बहुत जिद्द की कि मैं नहीं जाओंगा लेकिन ले ही जाना था तो लेकर आए तो बच्चपन इस तरह से बीता वो कक्षा रथम होती थी फिर उसके बाद आगे फिर उसके बाद आगे तो फिर ये तो था प्राइमरी में तब तक समझ आ गई सी कि पढ़ना आवश्यक है उसके बाद हाई स्कूल और कॉलेज इस तरह से पढ़ाई होती रही लेकिन जूनियर हाई स्कूल का एक संस्वरान मेरे ध्यान में आज किसी की कल्पना में नहीं होगा कि मिडिल क्लास का एक्जाम होता था उस समय काहों में कोई अगर व्यक्ति मिडिल पास है तो वो आज के MAPHD के समान समझा जाता था औरे हो तो मिडिल पास है तो उसके लिए जब परिक्षाएं होने वाली होती थी एक्जाम तो महीने डिएर महीने पहले से हैड मास्टर साब कहते थे यहां से पढ़कर घर जाओ अपने खान सुला देते थे और सुबह चार पाच वज़े उठा कर कहते थे जाओ घर नाओ धो खाना खा कर फिर आ जाना तो जब तक इमतहान होते थे तब तक यह क्रम चलता था मात्रो साथनी क्लास की परिश्या के लिए हमने मिडिल क्लास पास कर ली उसके बाद हायर सेकेंडरी कॉलेज में हुए और बड़ी सफलताओं के साथ अपनी कक्षाएं पास की एक संस्मरान कॉलेज का भी है हमारे पॉलेटिकल साइंस के जो हैट थे वो जो टेस्ट लिया करते थे तो पहले से बता दे थे एक दिन वो अचानक आयो टेस्ट लेने लग दे जो उन्होंने इन्होंने जो कुछ लिखा है वो मेरी समझ में नहीं आया बड़ी बिशुद हिंदी में लिखा है तो जिस बच्चे के हाइश मार्श थे उससे पांच नंबर ज्यादे देकर मैंने इनको हाइश मार्श दिये हैं बाट्या जी कौन से कॉलिज का संस्पनण है या कौन से कॉलिज से आपने किया था प्रियाश श्रिबाद में बना रहा जब मैं पत्रकार बना वह अद्यक्स थे तो हमारा उनका भेटा उस लूप में हो आप आप जब इतना बढ़िया पढ़ रहे थे और आप राजनीती में आपने में किया तो आपका पत्र कारिता से कैसे लगाब हो गया कैसे आप जुड़ गया पत्र कारभी पंड़ा K मैं एक संस्वरण बताता हूं आपको मत्रा में उस समय मात्र एक पुस्तकाले था देश बंदु पुस्तकाले सीवरिया चड़कर एक कमरे में तो मैं शाम को वहां जाया करता था मैंने एक पुस्तक पढ़ी शेखर एक जीवनी इसकी लेखत थे सच्चिदानंद वासायन अग बता दूँ फिर आपको इसके आगे का प्रसंग बताऊंगा आकाश्वाणी का मत्रा में आकाश्वाणी केंद्र की स्थाफना हुई 29 जनवरी 1967 को बहुत से लोगों नों एपलाई किया और प्रयास किया रिश्वद्देदे के महां जोढ़नेका लेकिन मेरे पास एक दिन म अब ही डॉक्टर बर्साने लाल चत्रवेदी को लेकर वो आए चत्रवेदी जी मेरे गुरू भी रहे थे और मेरे बिलकुल पड़ास में थे तो एक तरह से बहुत पर्चित थे और उन्होंने मुझ से आग रहे कि यह मैं आकाश्वाणी जोइन करूं मैं इससे पहले आका इसकार में नहीं है आपको संक्षित में बताता हूं किसी तरह से उन्होंनम उससे हां करा ली कि आप प्रेस खोलते हैं दस वजे आठ वजे खोल लिया करिए चार वजे बंद करके और आकाश्वाणी आ जाईए और हमारा कारिक्रम कर दिया तो 29 जन्वरी को पहले दिन 1967 को म भाईयों के लिए उसमें मेरी भूमिका थी भाईया जी की और उसका प्रारम मैं करता था सब सुन्वेवारे भाईयान को राम राम और चौपाल पर जो लोग उसमें बहुत कम रेडियो थे तो एक रेडियो पर सौदो सौगावाले खटे हो जाते थे और वहीं से कहते राम पत्रों के उत्तर बहुत से कारक्रम किये उसमें मेरी भूमिका होती थी भाईया जी की तो मेरा नाम महान सरूप भाटिया में लोग कहते या तो भाटिया जी कहते है या महान सरूप भी कहते है यह सब भूल कर वो एक नाम मुझे लेने लगे भाईया जी और आज मेरी ख्य कृष्ण जन्माश्मी पर जन्भूमी से और द्वार कादीश से आँखों देखा हाल रनिंग कमेंट की सुनाई जाती थी वो मुझे सुनाने का अवसर मिला और रंगीली गली बरसाना से बरसाने की होली का उन दिनों मेरे लेख बिशेश रुक से होली के और कृष्ण जन्म क समाचार पत्र पत्र काएं जो देश की प्रमुक थे उसमें प्रकाशित होने लगे थे और मैंने ब्रिच की होली को भौत उचाईयों पर दर्शकों तक पहुंचाया चर्कुला नर्थ आज तो केवल देश मेनी विदेशों तक पहुंच गया है लेकिन उस समय चर्कुला को कोई नहीं जानता था आपने गाउं की लोगी संग्रे की यात्रा में भाटिया जी मैं मैं आपको रोकना चाहूंगा थोड़ा से दर्शकों को बता दे कि चर्कुला नर्थ जो होता है जिसमें एक नर्थ की कितने सारे दीयों को रखके जो बताएंगे आप जरा नर्थ क्य जगे होती है और लगबख सौधी पक किसी के मैं चैर्कुला में असी हूं किसी के एक सो आठवन लगबख सौधी पक रहते हैं और गाउं की जो कुशल नत्यांगनाय होती है जैसे एक है उसने किसी दूसरी को सिखाया तीसरी को लेकिन कुछ बहुत नेपोन होती हैं कुछ कम नेपन होती हैं वो चेरकुला लेकर गाओं की थान पर जाती है थान का मतलब कोई जो मिधन का कोई स्थल रहा हो किसी का और फिर महाँ पर हूजा करके आती हैं और नर्टे करती हैं और उनके साथ में एक बहुत बड़ा धोल होता है जिसे बंब कहा जाता है उस पर कुछ और बधाई में क्या होता है कि द्वेदे हुजो मतलत दो दो संतान हो एक मुक्दम एक पटवारी मुक्दम और पटवारी गाओं का उस समय बहुत बड़ा पद होता था तो मैंने जब उसको चरकुला को देखा, उस समय तक चरकुला के विषय में कोई नहीं जानता था गुजे पर्येटन विभाग ने होली मेला का सहिजद बनाया था तो जन्भूमी पर कायरकरम था, मेरे मंन में ह важा के चर्कूला का मैं यहाँ प्रदर्षन कराऊ जन्भूमी के कायरकर्म के लिए परासौली और मुखराई ये गाउं हैं वहां गया तो मुखराई गाउं का चर्कुला बहुत प्रसिद्ध था मैंने वहां संपर्क किया तो वहां की जो त्यांगना थी और उनके घरवाले थे कि हमारी औरते हैं कोई रंडी बेड़ि नहीं जो शेहन में नाचिने जाएं हम नहीं जाएंगे मेह लाँ एक दल कह रहा था कि हमने वाइदा किया जाईए और एक दल कह रहा था तक नहीं हमारी महलाएं नहीं जाएंगी बहराल स्वामी जी के कहने से किसी तरह से वो लोग आए और वहां मत्रा के जिलादिकारी बड़े बड़े सम्रांत लोग थे उनका हमने अच्छा स्वागत जलपान बोजन से किया तो वो सब लोग बड़े प्रसंद होकर गए उसके बाद लखनगु का एक कारक्रम आया सूच संस्क्रिति विवाग का तो मैंने उनसे का महां तुमारे सुसरजियेश कोई नहीं होंगे तो चले इसके बाद से तो अपना उस समय उनकी धूम मची और बेदेशों की लाइन लग गई यह लाइन लग गई कि बहुत से दल हो गए और इनके बड़े नकरे हो गए और नकरे जो शुरूबात कर रहा ही एक छोटे से नत को आया आपने इतनी उचाईयों तक पहुचा आया मैं नहीं सोचता कि आपने कभी कल्पना में भी सोचा होगा कि यह नत इतना बड़ा होके इतना बड़ा व्यवसाइब बन जाएगा जी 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 नहीं मैं आप चाहूंगा आपसे यह पूछना कि आपने इतने सक्सेस्फुल आप पत्रकार थे और इतना आप सब कला और साइटी के लिए कर रहे थे तो आपके मन में इस्कूल को एक स्थापित करना और आज जो इस्कूल जो आपका ग्यानती इस्कूल है जो क मत्रा में नहीं बलकि आज-पास के छेत्रों में भी भूत एक ख्याति पा वाला स्कूल है इतना नम नाव उसने कमाया है इतना बड़ा स्कूल है और जिसकी जो अच्छा है कि स्टेंडर्ड का स्कूल बाना जाता है वो आपके मन में कैसे विचार आया कि आप स्कूल को शुर एक ऐसा नर्ट्य जो संसार में संभव नहीं है किसी के द्वारा होना अफवाद छोड़ दीजिए और मत्रा के लोग ब्रेच के लोग उस नर्ट्य के संबंद में उसकी A B C D भी नहीं जानती है किसी को नहीं पता वो नर्ट्य मैंने अपनी आँखों से देखता एक महला हल हल जो होता है किसान के खेत में चलाता है इस तरह का उस हल को दातों में दवा कर घूंगट काड़ कर और दोनों हाँच छोड़ कर यदी निर्ट्य करें तो आपको विश्वास होगा कि क्या ये संभव है हम एक पैन आधा मिनट नहीं रख सकते सीधा इस तरह से किसी को बिश्वास नहीं होगा लेकिन मेरे पास उसका एक चित्र है बहुत इस पश्ट तो नहीं है लेकिन उसका एक एलार्डमेंट मैंने कड़ा रखा है बड़ा चित्र है वो मिलित्यांगिना अब नहीं रही उसने आगे प्रसक्षित नहीं किया किसी को अपनी तरह से वरना चर्कोला से भी अधिक शाथी उसकी होती, वो एक चमतकारी निर्थित था, जे, मैंने समाचार पत्रों में देश के कोई समाचार पत्र नहीं बता है, जिसमें ब्रच की होली, बरसाने की होली, जाब बठेन का होरंगा, फालेंड की होली, जिसमें पंडा जलती हुई ल प्रसाने की होली, लेकिन दाओ जी का होरंगा अफालेंड, यह सब मैंने खूब प्रसिद्धी इनको प्रसाथी, अब आपका प्रशन था के सिक्ष्या संस्था का कैसे हुआ, मैं एक सिक्ष्या संस्था से जोड़ा हुआ था, और मैंने उन्तिस वर्ष की आई हुमें, नह से जलने वाला एक स्कूल था, उस स्कूल का मैं प्रवंदक था, बाद मैं किसी एक बात पर मेरा उनका मतवेद हो गया, और विवेक बुद्धी उस समय ज्यादे नहीं थी, मैंने संकल्ट लिया कि हम एक दूसरा स्कूल खोलेंगे, एक छोटी सी किराई की जगे में जिसमे प्लेग्राउंड के नाम पर एक छोटी सी जगे थी, मंच के नाम पर एक बरामदा था, कुछ कमरे से किसी में रोशनी आती थी, किसी में नहीं, लेकिन मेरी बहन थी, वो संगीत में बहुत प्रसिद, ख्याती प्राप्त थी, बड़ी होश्यार थी, उन्होंने बच्चों क क्रिशनी लाएं थैयार की, और हम दो बार नैपाल ले गए बच्चों को, उस समय तक कक्षा पांच की बच्चों का कोई एजुकेशनल टूर नहीं जाता था, नैपाल दो बार गए, हमां के राश्टी सवागार घ्रह में हमारे बच्चों का कारक्रम हुआ एक संसा की और स कि पिछले वर्षों में भारत के किसी सांस्कितिक दल का इतना अच्चा कारक्रम नहीं हुआ, सिक्ष्या मंत्री नैपाल के उसमें उपस थे, नैपाल के प्रधार मंत्री कोईराला जी से भी भेट हुई बच्चों के उन्होंने भी बड़ी प्रिशन सा की कि मैंने सुना, और काश्मीर गए दोवा कर शेख अबिल्ला की गोदी में हमारी पांच वर्ष के बच्चे बैटे, हमारी बच्चों की आयू समय चार पांच वर्ष से बारे वर्ष तक होती थी, लेकिन उस सेक्षण की यात्राओं में जो हम जगे जगे गए उसने स्कूल को बहुत ख्या हो था, इश्वेर क्रपास है, संतों की क्रपास है, फिर गोबर्दन चौराए पर एक बड़ी जगे ली गई और उसमें आज ये CBSE से मानिता प्राप्त सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, भाटिया जी आपने बच्चपन में कभी सोचा था कि आप एक वक्त आपको बहुत से भारत सरकार के महामहीम राश्पती द्वारा नवाजा जाएगा, सम्मानित किया जाएगा, पदम श्री अवाज मिलेगा, कभी आपके मन में कभी ख्याल आया था कि जो आप इतना कार कर रहे थे कि मेरे को कभी कभी नहीं सोचा था, मैंने ब्रिच के गाउं से जो लोगईत एकत्रित किये वो अमूल निधी है, आज अब वो गाउं में नहीं गए जाते, इस सितियां संस्कृती बदल गई है, एक बार राहुल सांकृत्यायन नेमत्रा के जिलादिकारी को लिखा कि मैं ब्रिच के उन से काया, भेनाव के अच्छी सुनाओ, तो उन्होंने सुनाया, थन डोले मेरा मन डोले मेरे दिल का दया, तो राहुल जी बड़े आश्चरी चकेती है, हम तो ब्रिच के लोगई सुनने आए थे, मैंने का अब गाउं की संस्किती ये होगी, फिर मैंने उनको कुछ गीत सुनाएं मैंका तुमपे, या या वह शम्यां तो पर गाउएं और इस पर संस्कित में बटाओँ आ आपको कि जब मुझे पदमिश्री मिल रही सी, राश्पति जी's दे रही से तो मेरे मस्तिष में उस समय दो पोट्लियां घूम रही थी, दो महिल ये ले पौट्लियां य थी हमारा एक और शदी निर्मान का संस्थान पिताजी का था तो उसमें से कुछ जड़ी वूटी और ऐसी चीजे लेके महलाइन ले जाती थी अपने घर रत्वीश पर लाती थी चक्की से और यहां के देती थी उसमें उनको कुछ मजदूरी मिल जाती थी वह दौनों महलाइ संब्रांत परिवार की थी पड़ी लिखी भी थी तो मैंने उनसे कहा आपको कुछ गाओं के गीत आते हैं वो रहा थोड़े बहुत तो आते हैं मैंने इस तरह के कुछ गीत हमको लिखके दे दो उन्होंने लिखके दिए और मैं उनका बड़ा करतग रहा के ऐसे गीत जो कि मुझे गाउं से कम मिल पाई थे वो उन्हों ने दिये तो मुझे पदमशी मिलते समय मेलाओं की वो दो पोटली अब दीख रही थी और अपनी कृतेगेता ग्यापिर कर रहा था बड़ा असंभव का रहे था जे और आपने असंभव को संभव किया इतने कम है समय में लेकिन म मैं चलते चलते आपसे एक आग्रह करूँगा कि आप आज की युवापीडी को क्या संदेश देना चाहेंगे अपनी ओसे आपको गाउं सगीत इखटे करने की वो बता दू थोड़ी सी नहीं अब समय नहीं है भात्या जी मेरा समय समापत हो गया क्योंकि लाइव आप सुनते तो कहते क्या लेकिन युवापीडी जो है आज बिटक चुकी है टीवी चैनल ने अब उस प्रकार के कायरकरम संस्कृतिक कायरकरम नहीं देते आज की पूर्णि को नहीं पता जिसका प्रकार के कायरकरम परोशे जाते मैं कोई समेंट नहीं करना चाहता उसका युवा प्यूडी पर अच्छा प्रभाव नहीं पड़ रहा है और वो उनकी भी अपनी मजबूरी है कि बिग्यापन तभी मिलते हैं कि उस प्रकार के कार्व हो तो मैं उस पर चादे विस्तार से नहीं जाना चाहता है लेकिन मैं चाहता हूं कि टीवी चैनल्स पर दूर दर कि पापा जी आप आज आओ और निकल गया उस असलील कार्व संकेत करके छोटा बच्चक है जे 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 तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद भातिया जी आपका कि आज आपने आके हाला कि समय का बहुत अभाव है आपके इतने संस्म्राण हैं जो बिलकुल हम सुनना चाहते है और हमाई दर्शक भी चाहते हैं लेकिन समय का भाव तो बहुत धन्यवाद कि आपने अपने बच्चपन से लेके अब तक की जीवन यात्र है उसके संस्मर्ण हमारे दर्शकों को बताएं सुनाएं मैं सोचता हूँ कि आज का जो कारेकरम रहा बहुती ज्यानवर्दक रहा हमारे दर्शकों के लिए और आज का कारेकरम कल आज और कल लाल गोल के संग को सीधा प्रसारन वीफोर न्यूस ग्लोबल टीवी वीफोर स्ट्रीम न्यूस गाहों से संवाज सारोकार न्यूस के अलावा दूरे फेस्बुक और यूट्यूब पे भी किया गया And our endeavor is to bring to you everyday new topic in our morning program that is called Media Conference with Lal Goyal at 10.30 a.m. And tomorrow our topic is Role of Youth in Community Health and our Chief Guest is Professor Dr. Saurabh Kumar, Professor and Head of the Department of Community Medicine, Father Muller Medical College, Mangalauru. So please tune in tomorrow at 10.30 a.m. for Media Conference with Lal Goyal and view the program. Thank you very much, Padam Shri Mohan Sarup Bhatia Ji. Yes, please tell me. If you have a life, you will be able to see the future. Then we will find Jai Shri Krishna. Jai Shri Krishna Bhatia Ji, thank you very much, and thank you very much. Thank you very much, and thank you very much.